नमस्कार, मेरा नाम है Swaraj Srivastava. Kangana Ranaut और Diljit Dosanjh दोनों के बीच सोशल मीडिया पर जुबानी जंग हो रही है और इस जंग में दोनों के लैंग्वेज का लेवल इतना गिर गया है कि उसका जिक्र भी मैं यहाँ करना नहीं चाहता। और इन दोनों के अलावा इनकी जंग में इनके फैंस ने अलग ही चिल्लम चिल्ली मचाई हुई है। Twitter पर ऐसे घटिया घटिया हैशटैग ट्रेंड हो रहे हैं कि मैं आपको उन्हें यहाँ दिखा भी नहीं सकता। और सबसे कमाल की बात यह है कि किसी मामूली से सेंसिटिव tweet पर भी एक्शन ले लेने वाला Twitter आज रजाई में मुंह डाल के सो गया है कहीं। खैर, पहले पूरे मामले का ग्राउंड समझ लेते हैं कि ये लड़ाई आखिर शुरू कहाँ से हुई, और उसके बाद मैं आपसे Kangana और Diljit के ऊपर जो लेवल गिर रहा है इनका, उस पर भी बात करूंगा। आप लोगों को ये तो पता होगा कि दिल्ली बॉर्डर पर किसानों का प्रोटेस्ट चल रहा है। अब आप में से ही कई सारे लोग ऐसे होंगे जो किसानों के समर्थन में होंगे, इस प्रोटेस्ट के समर्थन में होंगे, और कई सारे लोग ऐसे भी होंगे जो कि इस प्रोटेस्ट को गलत बता रहे होंगे। सब कोई ऐसे ही है, आम से लेकर के खास तक हर आदमी इन दो ही धड़ों में बटा हुआ है फिलहाल। अब इनमें से ही एक धड़े में है kangana ranaut जैसे लोग और दूसरे धड़े में हैं Diljit Dosanjh जैसे लोग। मामला शुरू यहां से हुआ कि किसी एक आदमी ने इसी प्रोटेस्ट में हिस्सा लेने जा रही एक बुजुर्ग महिला की तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दी। अब Kangana ने उस tweet को लपक लिया और उन महिला को शाहीन बाग वाली दादी बता दिया। हालांकि सच्चाई ये है कि दोनों महिलाएं अलग-अलग हैं और इनका आपस में कोई कनेक्शन नहीं है। और जब इसी बात पे भद्द पिटी तो Kangana ने अपना वो tweet डिलीट कर दिया। अब ये बात अगर इतने पे ही खत्म हो जाती तो फिर कंट्रोवर्सी कहां से होती, मीडिया में हेडलाइन कैसे बनती? तो Diljit Dosanjh ने बीबीसी की एक वीडियो tweet करके Kangana पर निशाना साधा और यहीं से दोनों के बीच तू-तू मैं-मैं शुरू हो गई, जो कि किसानों के प्रोटेस्ट से शुरू हुई थी और जाकर के चाटू पे और पालतू पे शिफ्ट हो गई। अब आप खुद समझिए कि कोई मुद्दा कितनी तेजी से भटकता है कि किसानों के प्रोटेस्ट से शुरू होता है और बॉलीवुड में पालतू और चाटू पे जाके शिफ्ट हो जाता है। बहरहाल ये था पूरे मामले का ग्राउंड। अब इन दोनों के बीच इतने tweet वार हो चुके हैं कि मैं आपको एक एक चीज़ के बारे में तो नहीं बता सकता, पर अगर आप चाहें तो दोनों के टाइमलाइन पे जाकर के उन ट्वीट्स को देख सकते हैं। अब क्योंकि गंगा बह रही थी तो लोगों ने हाथ धोना शुरू कर दिया। किसी को Diljit की पंजाबी पसंद आ गई, कोई पंजाबी सीखने की इच्छा दिखाने लगा। ऐसे महान लोग थे जो कि Diljit की पंजाबी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने लगे। जो Kangana के समर्थन में थे वो Diljit को गरिया रहे थे, कोई Diljit की तारीफ कर रहा था। ऐसे ही जितने भी उनके समर्थक थे वो अब आपस में भी भिड़ने लगे। अब अगर आप कायदे से देखें तो ना तो मैं यहाँ पर Kangana को सही बता रहा हूं ना फिर मैं Diljit को, लेकिन अगर Kangana की किसी बात का जवाब Diljit देना चाहते भी थे तो उनकी भाषा मर्यादित हो सकती थी, एक लेवल की हो सकती थी। अगर किसी एक की लैंग्वेज गिरी हुई है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसको जवाब देने के लिए हमारी भी लैंग्वेज गिर जाए। कंट्रोवर्सी करते रहना Kangana का काम है, वो इसी बहाने मीडिया की हेडलाइन में छाई रहती हैं। Diljit ने भी शायद मौका देखा, उन्हें भी हेडलाइन में आने का मन हुआ होगा तो उन्होंने इसको लेकर के अपनी तरफ से कुछ बात रख दी। लेकिन कम से कम एक लैंग्वेज का जो लेवल होता है वो तो उनको बनाए रखना चाहिए था, लेकिन उन्हें लगा कि सामने वाला गिर गया है तो फिर मैं भी गिर जाऊं। खैर, Kangana को लेकर के जो Diljit की लैंग्वेज थी, अगर आप उसको देखेंगे तो एक बार सोच करके देखिए कि अगर वही Kangana की जगह कोई लेफ्ट विंग की महिला होती और उस पर कोई इस तरीके से कमेंट कर रहा होता तो इस समय माहौल क्या होता।
लोग अलग अलग तरीके से उसको ट्रोल कर रहे होते, लेकिन यहाँ पर मामला पूरा अलग है, क्योंकि एक तरीके से कंगना को राइट विंग का माना जाता है। अब दिलजीत का कौन सा विंग है वो तो दिलजीत बेहतर बता सकते हैं। अब दिक्कत सारी यही आ जाती है कि हमारे यहाँ लोग सपोर्ट या अपोज करने के लिए भी अपनी आइडियोलॉजी के लोगों को खोजते हैं। मतलब अगर ये मेरी आइडियोलॉजी का है तो मैं इसको सपोर्ट करूंगा, नहीं है तो मैं इसका अपोज करूंगा। वो मामले को नहीं देखते कि कौन सा मामला सही है, कौन सा गलत है, किसका स्टैंड सही है, किसका स्टैंड गलत है। आइडियोलॉजी खोजने लगते हैं हम लोग। कंगना और दिलजीत की लड़ाई का प्रॉफिट उन्हें भले ही ना मिला हो, लेकिन ऐसे लोगों को जो कि कंट्रोवर्सी में अपना प्रॉफिट खोज लेते हैं, उन्होंने अपना प्रॉफिट तो बना लिया है। अब आप खुद सोच करके देखिए कि किसानों का प्रोटेस्ट लेफ्ट वर्सेस राइट पे शिफ्ट हो गया है, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मुद्दे की बात कितनी दूर तलक जाएगी, उसके लिए तो फिर ऊपर वाला ही मालिक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट सेक्शन में अपने ओपिनियन लिख सकते हैं कि दिलजीत या कंगना में से आप किसके साथ हैं, आपको क्या लगता है कौन सही है कौन गलत है, या फिर किसानों के प्रोटेस्ट को लेकर के भी आपका क्या मानना है वो भी आप लिख सकते हैं। इस वीडियो को अगर आप चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं, कोई कॉपीराइट का सीन नहीं है। अगर कोई इस वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड करना चाहे या फिर कम्युनिटी टैब में शेयर करना चाहे, अगर कोई यूट्यूबर है तो वो ये कर सकता है, कोई इशू नहीं है। इंस्टाग्राम पे भी आप चाहें तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बाकी अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं। तो फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद और जय हिंद।